सभी छात्रों को मेरा नमस्कार। आज 17 अगस्त के जनसत्ता के एनालिसिस में जानेंगे हम देश विदेश की विभिन्न खबरों के बारे में, जिनका सीधे तौर पे आपकी तैयारी में एक सकारात्मक योगदान रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। तीस लाख परिवारों को लाभ, एक लाख का कर्ज पाँच परसेंट ब्याज पर। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुधवार को पीएम विश्वकर्मा पीएम विश्वकर्मा इसके माध्यम से गुरु शिष्य परंपरा के तहत कौशल कार्य करने वाले कामगारों का कौशल विकास किया जाएगा और उनको, उन्हें ऋण सुविधा एवं बाजार पहुँच प्रदान करने में मदद की जाएगी। इस योजना में एक लाख का खर्च पाँच फीसदी ब्याज पर दिया जाएगा कर्ज। ठीक है, हमारे सामने जो इसमें पॉइंट आया है कि एक लाख रुपए लोन दिए जाएँगे, वन लाख और फाइव परसेंट इंटरेस्ट पे, ठीक है, जो कि बहुत कम है। पी एम विश्वकर्मा, ठीक है, तीन पॉइंट्स निकल के यहाँ पे आ रहे हैं। पुरुषों के अधीन नहीं महिलाएँ, संविधान में बराबरी का हक। अपनी एक पुस्तिका में उच्चतम न्यायालय ने पुरुषों और महिलाओं को दी जाने वाली लैंगिक भूमिकाओं के बारे में कुछ सामान्य रूढ़ियों को गलत करार देते हुए कहा कि महिलाओं, महिलाएँ ना तो पुरुषों के अधीन हैं और ना ही उन्हें किसी के अधीन होने की ज़रूरत है, क्योंकि संविधान सभा सभी के समान अधिकारों की गारंटी देता है। ये असल में एक जेंडर सेंसिटिव टर्म्स को लेके एक, एक बुक निकाली है सुप्रीम कोर्ट ने, handbook on combating gender stereotypes, gender stereotypes. ये बुक जो आज का इंडियन एक्सप्रेस का एनालिसिस है, आप उसमें जाके देख सकते हो। ठीक है, यहाँ पे समाधान के रास्ते, वही जो इसमें मैं आपको शॉर्ट में बताऊँ क्या लिखा हुआ है। बेसिकली एलएसी में जो हमने कल अपडेट पढ़ी थी कि सैन्य अधिकारियों के स्तर पर बातचीत हुई थी तो उसमें निर्णय लिया गया था कि भारत और चाइना के बीच जो एलएसी पे तनाव है वो कम होगा। ये इस आर्टिकल पे कहा जा रहा है, प्रयास किया जा रहा है कि कम हो। इसमें जो की पॉइंट्स हैं, एलएसी पर गतिरोध के शेष मुद्दों को शीघ्रता से हल करने पर सहमति बनी है। भारत सिर्फ अपने वाजिब हक और सवाल के साथ खड़ा है, जबकि चीन की ओर से अवांछित हस्तक्षेप की वजह से उपजी स्थितियों के चलते आज हालत यह है कि दौर की बातचीत के बाद भी हल का कोई उचित और आखिरी प्रारूप नहीं हो सका है, है ना। हालाँकि कोर कमांडर स्तर की सैन्य वार्ता के उन्नीसवीं दौर की बैठक के बाद मंगलवार को मंगलवार को ओवरऑल जो इस मीटिंग का निष्कर्ष है कि देखिए हम तो गलत है नहीं, जो एरिया हम बात कर रहे हैं चाइना बॉर्डर का, हम तो सही हैं क्योंकि वो एरिया हमारा है। दिक्कत कहाँ आ रही है? दिक्कत तो चाइना से आ रही है ना। चाइना इसमें इंटरवीन कर रहा है, चाइना हस्तक्षेप कर रहा है। उसके बाद जितनी भी पीस टॉक होती हैं उन पे काम भी नहीं करता है। इस आर्टिकल में आगे लिखा हुआ है, ठीक है, से जुड़े मसलों के हल की तलाश के साथ साथ सैन्य और राजनयिक कड़ियों के जरिए बातचीत जारी रखने और सीमावर्ती इलाकों में ज़मीनी स्तर पर शांति बनाए रखने पर जो सहमति बनी है, उससे इलाकों में ज़मीनी स्तर पर शांति बनाए रखने पर सहमति बनी है, उससे हल तक पहुँचने की उम्मीद पैदा होती है। मगर चीन का अब तक का जो रुख रहा है, आगे के रास्ते उसी की प्रतिबद्धता पर निर्भर करेगा। ताज़ा बातचीत इसलिए महत्वपूर्ण है कि अगले सप्ताह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिक्स के शिखर सम्मेलन में भाग लेने जोहान्सबर्ग जा रहे हैं, जहां चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग से उनकी मुलाकात हो सकती है। फिलहाल उम्मीद के बावजूद एक आशंका इसलिए बनी हुई है कि उन्नीसवीं दौर की बैठक में भारतीय पक्ष ने देपसांग और डेमचौक समेत अन्य टकराव वाले बिंदुओं से सैनिकों की जल्द वापसी और लंबित मुद्दों को हल करने के लिए चीन पर दबाव डाला, लेकिन इस पर चीन की ओर से कोई स्पष्ट आश्वासन नहीं दिया गया। अगला आर्टिकल है पिटाई का पाठ। पिटाई का पाठ बेसिकली जो टीचर्स की आजकल खबरें निकल के आ रही हैं कि स्कूल में बहुत बुरी तरह मार रहे हैं, कि बच्चे बेहोश हो जा रहे हैं, बच्चों को चोटें लग रही हैं, ये उसको लेकर आर्टिकल है। अफसोसजनक यह भी है कि दिल्ली की शिक्षा मॉडल का हवाला देने से बेसिकली दिल्ली में इंसिडेंट हुआ है, तो इसमें लेखक जो है दिल्ली के शिक्षा मॉडल पे भी सवाल उठा रहा है।
हवाला देने में यह है कि आम आदमी पार्टी की सरकार हमेशा बढ़ चढ़कर दावे करती रहती है, लेकिन सच ये है कि स्कूलों में बच्चों को यातना दिए जाने की सबसे बुनियादी समस्या को ख़त्म करना अभी संभव नहीं हो सका है। हालांकि थोड़ा सा पॉलिटिकल स्टेटमेंट लग रहा था, और जनरली देखा जाए तो पूरे भारत में कहीं ना कहीं स्कूल से कोई ना कोई खबर निकल के आ जाती है। किसी भी बात पर पिटाई तो दूर, डांट फटकार से भी पूरे तरह बचना चाहिए। बच्चों को इतना प्रेशराइज नहीं करना चाहिए। ये वाला आर्टिकल निसंतानता का बढ़ता खतरा, <clears throat> सॉरी, निसंतानता का बढ़ता खतरा, ये बेसिकली आपको शॉर्ट में बताऊं तो जो इनफर्टिलिटी इश्यूज आ रहे हैं आजकल महिलाओं में, और सिर्फ महिलाओं में नहीं पुरुषों में भी, उसको लेके ये ये आर्टिकल दिया हुआ है। कई कारण बताए गए हैं और कई इसके लिए जो वर्तमान में टेक्निक्स इस्तेमाल हो रही हैं उस पर भी इन्होंने रोशनी डाली है, जैसे आईवीएफ आप देखिए एकदम से शहरों में आईवीएफ हॉस्पिटल्स और क्लिनिक बहुत सारे खुल गए हैं। हर दूसरी बड़े हॉस्पिटल के पास में एक आईवीएफ सेंटर ज़रूर होता है। तो ये समस्या है इस वर्तमान में हमारे सामने। अब स्त्री पुरुष के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने लगी है। उच्च शिक्षा, नौकरी, व्यवसाय की आपाधापी में उम्र बढ़ रही है तो साथ ही बदलता परिवेश भी महिलाओं के स्वास्थ्य पर असर डाल रहा है। इसकी परिणति है कि निसंतानता के आंकड़ों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की ताज़ा रिपोर्ट ने इस बात का खुलासा किया है कि दुनिया में हर छः में से एक व्यक्ति पर इनफर्टिलिटी यानी कि निसंतानता का खतरा बना रहता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट है। दुनिया की करीब सत्रह दशमलव पाँच फीसदी जनसंख्या निसंतानता का शिकार है। इसके मुताबिक अमीर देशों में सत्रह सत्रह दशमलव आठ फीसदी जबकि गरीब देशों में सोलह दशमलव पाँच फीसदी लोग जीवन पर निसंतानता का शिकार रहते हैं। Indian Society of Assisted Reproduction, अगर हम जानें कि आईवीएफ वगैरह जो होता है, आईवीएफ या और टेक्निक्स होती हैं, ये किस कैटेगरी में डाला जाता है? Assistive reproduction techniques, assistive A S S I T I T I V, assistive reproduction techniques होती हैं ये, ठीक है। भारत में लगभग 10 से 14 फीसदी जोड़े निसंतानता प्रभावित हैं। यहाँ छः में से एक जोड़ा निसंतान होने का दर्द झेल रहा है। बाकी इसमें कारण ही बताया गया है कि देर से शादी, तनाव और टेंशन, गलत खान पान, एक बेकार लाइफस्टाइल, ठीक है, शराब, नशीली दवाओं का उपभोग करना इत्यादि। बाकी आर्टिकल में बहुत बातें करी गई हैं। ओवरऑल जो क्रक्स निकल रहा है कि आ, इसका <clears throat> इसका जो मुख्य मेन कारण बताया गया है वो लाइफस्टाइल को भी बताया गया है, ठीक है। निसंतानता की बड़ी समस्या की प्रमुख वजह वर्तमान दौर में तेज़ी से बढ़ता प्रदूषण है, जो किसी न किसी रूप में हमारे शरीर में जहर घोलने का काम कर रहा है। हमारा रहन सहन, खान पान सब कुछ बदल गया है। बीस फीसदी प्रशांत महासागर क्षेत्र में है, सॉरी, बदलती दिनचर्या के साथ ही जलवायु परिवर्तन में से इस पर असर डाल रहा है। निसंतानता की सबसे ज़्यादा पर दर मतलब जो ओवरऑल प्रशांत महासागर के क्षेत्र में पाई जाती है, चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड देश शामिल हैं, जबकि ब्रिटेन समेत यूरोपीय देश में यहाँ पर सोलह मतलब सोलह प्रतिशत पाई जाती है। यही वहीं अमेरिका में यह आंकड़ा बीस फीसदी है, जो कि बहुत ज़्यादा है। भारत में भी ये आंकड़ा बीस फीसदी के करीब है। एक अन्य रपट के मुताबिक जम्मू कश्मीर, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और झारखंड में निसंतानता की समस्या बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने पंद्रह से उनतालीस फोर्टी नाइन वर्ष की महिलाओं के आंकड़ों के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला है। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन जैसी तकनीक को भी पर्याप्त वित्त पोषण नहीं मिल रहा है, ठीक है ना। आईवीएफ की टेक्निक्स में रिसर्च होना या फिर इनको प्रमोट करने के लिए। उदासीनता की प्रकृति, ये आर्टिकल आपका बेसिकली एक एथिक्स टाइप आर्टिकल है। कहा जाता है कि किसी हादसे का सबक ये होना चाहिए कि उससे बचने के रास्ते निकाल ले जाएं, लेकिन आज के दौर की सच्चाई ये है, देखिए मैं मैं हो सकता है कि आपको सिर्फ हाईलाइट वाला पार्ट पढ़ाऊँ, क्योंकि अगर मैं वर्ड टू वर्ड पूरा पढ़ाऊँगा तो इससे बहुत लंबा बनेगा वीडियो। आप लोग प्रयास करो कि अगर वीडियो पॉज करके आप ये पढ़ना चाहते हो तो पढ़ो, बिल्कुल पढ़ो। मैं फ़िलहाल आपको थोड़ा सा हाईलाइट वाला पार्ट ही पढ़ाऊँगा ताकि थोड़ा जल्दी ख़त्म हो और जो मेन पॉइंट्स हैं वो निकल के आए। लेकिन आज के दौर की सच्चाई ये है कि हम यानी इंसान ऐसे जीव हो चुके हैं जो कोई कई बार ठोकर खाने के बाद भी सुधरने का नाम नहीं लेते हैं, ठीक है। ठोकर हमें थोड़ी देर के लिए बाधित करती है, लेकिन उसका जख्म भरते ही हमारी चाल फिर बदल जाती है। दो तीन साल पहले के समय को पलट कर देखे जाए तो आसपास की बातें ही सबको याद रह होंगी। उस समय चकाचौंध से भरे ऊंचे ऊंचे व्यवसायिक परिसर या मॉल, रेस्तरां और सिनेमा घरों में चहलकदमी करती ज़िंदगी अचानक थम सी गई। घर में कैद रहते हुए मन मस्तिष्क आकुल व्याकुल हो गया था। लगने लगा था कि अब कब हम अपने पाँव घर से बाहर निकाल पाएंगे। लंबे समय तक इस चकाचौंध से दूर रहते हुए जब हमें घर से बाहर निकलने का मौका मिला, तब हम में से आमतौर पर सभी ने अपने आसपास की नदियों, पहाड़ों और इसी तरह की प्राकृतिक स्मरणीय जगहों की सैर की। टूरिज्म, सब ना पहाड़ों पे चले गए टूरिज्म के लिए, घर बैठे बोर हो गए थे कोविड के समय पे।
प्रकृति की गोद में खुली आँखों से उस समय हमने कल कल करती नदियाँ देखी, पहाड़ देखे और पानी से लबालब बाँध भी देखे। आसपास की स्वच्छ हवा भी दम भर कर ऑक्सीजन लिया। ये सब हम में से बहुतों के लिए एक अलग तरह का अनुभव था, क्योंकि इससे पहले हमारे पास इनके इस संधिदय में जाने का फुर्सत नहीं थी, सानिध्य में जाने की फुर्सत नहीं थी। उस कठिन समय में ज़्यादातर लोगों को मन में यह प्रार्थना भी आई होगी कि ईश्वर सब कुछ ऐसे ही अच्छा बनाए रखे। हाल ही में एक बाँध के सावन में भी सिकुड़े रहे, रहने के खबर आई थी, जिसमें एक वर्ष पहले गर्मी के मौसम में भी पानी भरा रहा था। नाव सवारी के लिए रखी हुई सभी नावें किनारे बंधी मायूस खड़ी थी। बाँध का जलस्तर काफ़ी नीचे जा चुका था, जबकि हर वर्ष सावन आते ही लबालब पानी से भर जाता था। लेकिन आज हालात बदल गए हैं, ना बाँध में उस स्तर का पानी रहा और ना ही उसे छोड़े जाने उस रोमांचकारी अनुभव की उम्मीद दिख रही है। ठीक है, मतलब वाटर की दिक्कत आ रही है, पानी की समस्या आ रही है। सामान्य दिनों में अब नदी पर परती हो चुकी है और बाँध भी रीत गए दिखते हैं। यही वही नदी का और बाँध है जो बरसात के दिनों में अब तबाही का ज़रिया बनने लगे हैं। ऐसे ही हाल पेड़ों का भी है। आज दिन किन किन कारणों से पेड़ों को बहुचक बेहिचक काटा जा रहा है। कभी सड़कों के चौड़ापन बनाने के तो कभी सौंदर्यीकरण के नाम पर पेड़ों की जड़ों को कमज़ोर करने की कोशिश की जाती है। कई बार इनकी जड़ों के पास से मिट्टी हटा दी जाती है। नतीजा यह है कि आज बड़े पेड़ इतने कमज़ोर हो चुके हैं कि तेज़ हवा का हल्का सा थपेड़ा बड़े बड़े वृक्षों को धराशायी कर देता है। वृक्षारोपण के नाम पर क्या हो रहा है, यही पता भी नहीं चल पाता। लेकिन आंधी तूफ़ान या बाढ़ के तेज़ बहाव के बाद हरे भरे पेड़ों की कतारें ज़रूर गिर दिख जा, गिरती हुई दिख जाती हैं। कुदरत हमें बार बार मौका देती है संभलने का, सब कुछ ठीक करने का, लेकिन हम कोई कई बार ठोकर खाने के बाद चैन से सो जाते हैं अगली ठोकर की पुनरावृत्ति होने तक। ये मतलब जो क्लाइमेट चेंज को एक एथिकल, एक मॉरल लिंक में जोड़ा है इन्होंने, बहुत अच्छा लगा मेरे को ये। क्लाइमेट चेंज को एथिकल और मॉरल रूप में जोड़ के बता रहे हैं। ये आप पढ़ लीजिएगा।
यहाँ पे कुछ खास नहीं था ऐसा। ये बेसिकली हम जानते हैं कि इस समय फुटबॉल की लीग्स शुरू होने वाली हैं। सऊदी प्रो फुटबॉल लीग इस साल सुर्खियों में है। उसने यूरोपीय क्लबों के काफ़ी धाकड़ खिलाड़ियों को अपने यहाँ अनुबंधित किया है, कॉन्ट्रैक्ट भी लिया है। अभी तक Neymar, Karim Benzema, Riyad Mahrez और क्रिस्टियानो रोनाल्डो जैसी महारथी खिलाड़ी सऊदी क्लबों टीम से जुड़ चुके हैं। सऊदी अरब के सार्वजनिक निवेश कोष में हाल ही में देश की चार शीर्ष टीमें Al Ittihad, Al Nassr, Al Hilal, Al Ahli का अधिग्रहण किया है। बेसिकली हम जानते हैं कि इस समय जो सऊदी अरेबिया जो है आपका, ये बेसिकली फुटबॉल लीग शुरू करने वाली है और इसमें यूरोपियन प्लेयर्स को लाया है, जैसे मेसी ने ज्वाइन करा है तो कुछ बड़ा करने वाले हैं ये। तो यहाँ पे उनकी टीम के बारे में दे रखा है जो कि अभी आपके लिए तो ज़रूरी नहीं है, अनटिल अनलेस कि आपका इंटरेस्ट फुटबॉल में हो। अनुचित लैंगिक शब्दों पर लगाम लगाने के लिए पुस्तिका जारी। सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली पुस्तिका जारी की है। छेड़छाड़, वैश्या और हाउस वाइफ जैसे शब्द जल्द ही कानूनी शब्दावली से बाहर हो जा सकते हैं और इसकी जगह सड़क पर यौन उत्पीड़न, यौन कर्म और गृह स्वामिनी से शब्द ले सकते हैं। उच्चतम न्यायालय ने बुधवार को एक पुस्तिका का विमोचन किया जिसमें अनुचित लैंगिक शब्दों की शब्दावली है और उनकी जगह वैकल्पिक शब्द तथा वाक्यांश सुझाए गए हैं जिनका उपयोग किया जा सकता है। शीर्ष अदालत ने कहा कि लैंगिक रूढ़िवादिता से निपटने संबंधी पुस्तिका का उद्देश्य न्यायाधीशों और कानूनी समुदाय के सदस्यों को महिलाओं के बारे में हानिकारक रूढ़िवादी सोच को पहचानने, समझने और उसके प्रतिकार करने के लिए सशक्त बनाना है। पुस्तिका में लैंगिक रूप से अनुचित शब्दों की एक शब्दावली दी गई है और दलीलों, आदेशों और निर्णयों सहित कानूनी दस्तावेजों में उपयोग के लिए उनके वैकल्पिक शब्द और प्रति और प्रस्तावित वाक्यांश दिए गए हैं। ठीक है, एक एक बुक बेसिकली लॉन्च करी है जेंडर स्टीरियोटाइप्स को लेकर। ओवरऑल आज के अखबार में एक टॉपिक छूट गया है बस छोटा सा, वो नीचे है वो, सॉरी। आज के अखबार में ये थे मुख्य आर्टिकल्स। अगर आपको पसंद आया है तो आप फिर कुछ शेयर करिएगा, और अगर आपने पुरानी वीडियोस जाके नहीं देखी हैं तो एक बार आप पुरानी वीडियोस भी जाके देखिए, क्योंकि रेगुलरिटी उससे बनी रहती है और जनरली टॉपिक्स का पुराना हिस्सा भी नए आर्टिकल्स में कवर किया जाता है। इसके अलावा अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए ताकि ये हमारा इनिशिएटिव सब तक पहुँचे। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।